नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल एग्जाम से सफलता तक 71 में आपका स्वागत है। देखिए, अभ्यास प्रश्नावली जो है आपकी कक्षा 10 की 3.4 का पहला प्रश्न है, कहता है कि प्रस्थापन विधि और विलोपन विधि दोनों विषय जो है ये युगपत समीकरण हल कीजिए। देखिए, जो हमने दो वीडियो लोअर में बना रखे हैं, एक बार उनको जाके देखिए, बाद में जो है आप समझ जाएंगे प्रश्नावली में आप कैसे करते हैं। हमने इसकी प्लेलिस्ट बना रखी है कक्षा 10 के नाम से, वो देखिए, उसी में सब मिलेगा आपको। देखिए, प्रश्न आपका दिया है भैया, x प्लस वाई बराबर पाँच, दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर चार। देखिए, वीडियो को बड़ा स्लो से पढ़ाएंगे और आप लोग ध्यान से देखिए, हो सकता है आपका एक ही बार में समझने का चांस रहेगा। बाबू, यहाँ पर x है, यहाँ पर y है, यहाँ पर दो एक्स है और यहाँ पर तीन वाई है। तो एक काम करते हैं, जब तक एक पद बराबर नहीं होगा तब तक आपका ये हल नहीं हो पाएगा। यहाँ पर देखिए एक है, यहाँ पर तीन है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर दो है। तो क्या करते हैं, अगर इस समीकरण को हम तीन से गुणा कर देते हैं तो यहाँ पर भी तीन आ जाएगा, तो y y बराबर हो सकते हैं। तो भैया यहाँ पर लिखिए, समीकरण एक को तीन से गुणा करने पर, ओके। तो भैया एक बात बताओ, तीन एक्स प्लस तीन वाई बराबर तीन पचे पंद्रह, अब आपका समीकरण बन गया तीन। देखिए हमने तीन से इसमें गुणा कर दिया। फिर दूसरा समीकरण क्या है, दो एक्स माइनस तीन वाई बराबर चार, इसको उसी प्रकार से नोट कर लेते हैं। अब यहाँ पर लिखिए समीकरण तीन व दो को जोड़ने पर, ठीक है, ऐसे भाषा लिखना होगा। तो भाई जोड़ लीजिए, तो प्लस माइनस तो हो जाएंगे कैंसिल। अब देखिए तीन दो कितने होते हैं, पाँच एक्स। अब पंद्रह चार कितने हुए भैया, उन्नीस। तो x बराबर कितना होगा, उन्नीस बटे पाँच। ये आपका x का मान आ गया है। अब क्या करते हैं, x का मान किसी भी समीकरण में रख सकते हैं। x का मान समीकरण एक में रखने पर, तो समीकरण आपका एक क्या है, x प्लस वाई बराबर पाँच। तो जहाँ पर x है वहाँ पर लिखेंगे उन्नीस बटा पाँच प्लस y बराबर पाँच। तो y बराबर पाँच पक्षांतर करेंगे तो उन्नीस बटे पाँच हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए उन्नीस बटे पाँच हो जाएगा, तो भाई y बराबर पचम पच्चीस और माइनस उन्नीस, ठीक है, और बटे पाँच, तो y बराबर पच्चीस में से उन्नीस जाएंगे कितना बचेगा छः और बटे पाँच, तो x बराबर कितना आया आपका उन्नीस बटे पाँच और y बराबर छः बटे पाँच। ये थी आपकी विलोपन विधि। अब आगे आपकी आती है प्रतिस्थापन विधि। यही प्रश्न देखिए, प्रश्न का ये पहला प्रश्न जो है उसको विलोपन विधि हो गई आपकी। अब आती आपकी है प्रतिस्थापन विधि। कैसे हल करते हैं, यहाँ पर लिखिए समीकरण एक से, समीकरण एक से, तो एक पद आपको बराबर करना होगा, ठीक है, एक पद आपको स्वतंत्र करना होगा। देखिए x हमने लिया तो y को हमने क्या किया, पक्षांतर कर दिया। तो भैया पक्षांतर करेंगे, प्लस का है उधर जाएगा, क्या का हो जाएगा माइनस का, तो x बराबर कितना हुआ पाँच माइनस वाई, आपका ये समीकरण बन गया आपका तीन। अब x का मान, x का मान समीकरण दो में रखने पर, आप सर कहेंगे कि एक में क्यों नहीं रखा, भैया आपने तो एक को तो छेड़ चुके हैं ना, तो एक में नहीं दो में रखा जाएगा। अब देखिए जहाँ पर x माइनस तीन वाई बराबर चार है, तो जहाँ पर x लिखा है वहाँ पर आप लिखिए पाँच माइनस वाई और ब्रैकेट बंद कर दीजिए, और ये तीन वाई और बराबर चार, इसमें गुणा कर दीजिए, दो पंचे दस माइनस दो वाई माइनस तीन वाई बराबर चार। अब बताओ ये भी माइनस का ये भी माइनस का, कितना हुआ तीन दो पाँच, वाई बराबर माइनस चार, उधर जाएगा तो काहे का होगा ये माइनस का होगा दस, माइनस का दस, ठीक है, और ये माइनस के हो गए पाँच, तो बताओ y बराबर, y बराबर चार, दस से चार का कितना बचा छः, और बटे माइनस का ये भी और माइनस का ये भी, तो माइनस माइनस हो गया कैंसिल, तो y बराबर कितना आ गया भैया छः बटा पाँच, छः बटा पाँच। अब y का मान, y का मान, मान समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन में रखने पर, तो समीकरण तीन आपका ये वाला है, तो x बराबर पाँच माइनस वाई है, तो x बराबर पाँच और माइनस जो आपका लिखा है ये छः बटा पाँच, तो x बराबर पचम पच्चीस और माइनस छः, तो x बराबर कितना बचा उन्नीस बटे पाँच, यहाँ पर बटे कर लीजिए उन्नीस बटे पाँच, तो भैया x बराबर उन्नीस बटे पाँच और y बराबर छः बटे पाँच, यही आपका आंसर है। विधि कोई भी लगाइए आंसर एक ही आता है। अब देखिए दूसरा प्रश्न, देखिए प्रश्न नंबर दो देखिए, यहाँ पर तीन एक्स है, यहाँ पर चार वाई है, यहाँ पर दो एक्स है, यहाँ पर दो वाई है। अगर हम इस समीकरण को, इस समीकरण को अगर दो से गुणा कर दें तो यहाँ पर चार आ सकता है, तो y का पद दो बराबर हो सकता है। तो भैया क्या लिखेंगे, समीकरण दो को दो से गुणा करने पर, गुणा करने पर, ठीक है, दो से गुणा करने पर, तो तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर दस, ये पहला समीकरण आपका है। फिर दो दूनी चार एक्स माइनस चार वाई बराबर दो दूनी चार, ये आपका समीकरण हो गया, तीसरा समीकरण हो गया। अब भैया एक बार प्लस का है, एक बार माइनस का है, तो क्या होगा, जोड़ने पर। तो यहां पर लिखिए समीकरण एक व तीन को जोड़ने पर, जोड़ने पर, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा, तो चार तीन सात और दस चार चौदह, एक्स बराबर चौदह बटे सात, सात दूनी चौदह, एक्स बराबर दो। अब देखिए एक्स का मान, एक्स का मान समीकरण किसी में भी रख सकते हैं, समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, एक में रखने पर, तो समीकरण एक क्या है, तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर दस, तो तीन गुणे दो, जहाँ पर एक्स है वहाँ पर दो लिखेंगे, प्लस चार वाई बराबर दस, तो चार वाई बराबर दस, दो तिया छः, माइनस का हो जाएगा, ये प्लस का है तो उधर क्या का होगा, माइनस का, तो y बराबर कितना बचा यहाँ पर चार और बटे चार, चार एक कम चार, y बराबर कितना है भैया एक। अब देखिए एक आया, अब y का मान y सॉरी हाँ हो गया, तो आपका आंसर आ चुका है x बराबर दो और y बराबर एक, यही आपका आंसर है। अब देखते हैं प्रतिस्थापन विधि। अब देखिए दूसरे नंबर का जो प्रश्न है उसका प्रस्थापन विधि उसकी, तो यहाँ पर भैया वही लिखिए समीकरण एक से, समीकरण एक से, तो समीकरण एक क्या आपका है, कोई भी पद एक स्वतंत्र करना है तो तीन एक्स बराबर दस माइनस चार वाई, तो भैया x बराबर दस माइनस चार वाई और बटे तीन, समीकरण आपका तीन हो गया ये। अब देखिए x का मान, x का मान समीकरण दो में रखने पर, अब समीकरण दो है क्या, दो एक्स माइनस दो वाई बराबर दो, तो दो और भैया दस माइनस चार और बटे में इसका हो जाएगा तीन और माइनस दो वाई बराबर दो। ये बात तो समझ गए होंगे, जहाँ पर एक्स है तहाँ पर ये वाला पूरा रखना होता है। अब देखिए दो पंचे दस, सॉरी दो दस दूनी बीस और दो चक्कू आठ वाई, ठीक है, आठ वाई और बटे तीन माइनस दो वाई बराबर दो, ठीक है। अब देखिए बीस माइनस आठ वाई, अब देखिए ये इधर गुणा करेगा तो दो दूनी चार वाई और बराबर दो दूनी चार, ये भी इसको गुणा करेगा, सॉरी चार नहीं छः होगा, दो तिया छः और दो तिया छः, दो तिया छः और दो तिया छः। अब बताओ आठ छः कितने होते हैं, चौदह वाई हो गए, ठीक है, ये हो गया छः, उधर जाएगा तो क्या है का होगा भैया, ये माइनस का होगा, तो माइनस चौदह वाई इधर होगा माइनस चौदह, तो माइनस माइनस प्लस हो गया, तो वाई बराबर चौदह बटा चौदह, कैंसिल हो गया, कितना बचा एक। अब भैया y का मान, y का मान समीकरण तीन में रखने पर, अब समीकरण तीन है क्या आपका, x बराबर दस माइनस चार वाई और बटे तीन, तो x बराबर दस माइनस चार गुणे एक और बटे तीन, तो x बराबर, अब देखिए चार करना चार, दस से चार जाए कितना बचेगा छः और बटे तीन, तीन दूनी छः, तो भैया x बराबर कितना आया दो और y बराबर कितना आया एक। यही आपका आंसर है। प्रस्थापन भी से वही आएगा, वही विलोपन भी से आएगा, चाहे आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए प्रश्न नंबर तीन, अब देखिए भाई प्रश्न नंबर तीन आपका इस प्रकार दिया है, इस प्रकार तो दो घात समीकरण होता नहीं, युग्मक समीकरण होता नहीं है। तो पहले सबसे क्या करेंगे, तीन एक्स माइनस पाँच वाई बराबर चार, समीकरण अब बना आपका एक, ये जो है उधर पक्षांतर होगा, अचर पद जो है बराबर के उधर होता है। अब देखिए इसका भी सिस्टम देखिए, नौ एक्स ये इधर लाएंगे तो काहे का होगा माइनस का, और ये सात हो जाएंगे प्लस के, समीकरण आपका बन गया दो, ठीक है, समीकरण दो बन गया। अब एक बात बताओ, यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर दो है, यहाँ पर तीन है, यहाँ पर नौ है, तो एक काम करिए, समीकरण को अगर एक को अगर हम दो से गुणा करते हैं और एक इसको पाँच से करते हैं तो यहाँ पे दस हो जाएगा, यहाँ पे दस हो जाएगा। तो लिखिए भाई समीकरण एक को दो से गुणा करने पर और समीकरण, समीकरण दो को पाँच से गुणा करने पर, ठीक है। तो भाई करिए इसको, तो दो तिया छः एक्स माइनस दो पंचे दस वाई और दो चक्कू आठ, समीकरण बन गया आपका तीन। इसको हल करिए, दो नाम अठारह एक्स और सॉरी पाँच नवा पैंतालीस एक्स और और, और माइनस पाँच दूनी दस वाई और पाँच सत्ते पैंतीस, समीकरण बन गया आपका ये चार। क्या बन गया? समीकरण बन गया आपका ये चार। अब बताओ यहां पर भी माइनस है और यहां पर भी माइनस है, जब दो रंग हो तो जोड़ के, एक रंग हो तो घटा के, ये बात आपको मालूम है। समीकरण तीन से चार को घटाने पर, क्या है, चार को घटाने पर, तो भैया घटाने में क्या होता है, चिन्ह चेंज हो जाते हैं। तो यहाँ प्लस का है तो माइनस का, यहाँ माइनस का है तो प्लस का, यहाँ प्लस का है तो माइनस का, तो ये तो कैंसिल हो गए। अब बताओ 45 से 6 गए, कितना बचा, उनतालीस एक्स, काहे का, माइनस का, काहे का बचा, माइनस का। भैया 35 से 35 से 8 जाएंगे, कितना बचेगा, 27, काहे के, माइनस के। तो x बराबर कितना हुआ, माइनस सत्ताईस और बटे माइनस उनतालीस, तो माइनस माइनस प्लस, तीन नवा सत्ताईस, तीन इकन्ना तीन, तीन तिया नौ, x बराबर आया नौ बटा तेरह। अब देखिए x का मान, x का मान समीकरण एक में रखने पर, अब समीकरण एक है क्या आपका भैया, देखिए ये है तीन एक्स और माइनस पाँच वाई बराबर चार, तो तीन गुणे नौ बटे तेरह माइनस पाँच वाई बराबर चार, नौ तिया सत्ताईस, नौ तिया सत्ताईस बटे तेरह माइनस पाँच वाई बराबर चार, ठीक है। अब देखिए पक्षांतर करते हैं, पाँच इधर और चार ये उधर जाएगा तो काहे का हो जाएगा ये भैया, बताओ जरा, काहे का हो जाएगा, माइनस का हो जाएगा। अब माइनस पाँच वाई बराबर तेरह चक्को बावन माइनस सत्ताईस बटे तेरह, तो माइनस पाँच वाई बराबर कितना बचेगा यहाँ पर बताओ भाई, कितना बचेगा यहाँ पर, बारह से सात गए कितना बचा, पाँच, ठीक है, और यहाँ चार से दो गए कितना बचा, दो, और बटे में तेरह, और ये पाँच ये, और लेकिन हाँ ठीक है। अब देखिए माइनस के पाँच तो पचम पच्चीस, पचम पच्चीस, तो y बराबर माइनस पाँच बटा तेरह और x बराबर उन्नीस बटे नौ बटे तेरह, यही आपके आंसर होंगे।
अब देखिए प्रस्थापन विधि, कौन सी विधि भैया है? प्रतिस्थापन विधि। तो वही करते सबसे पहले हैं, क्या करेंगे? समीकरण एक से, समीकरण एक से, तो समीकरण एक से पहले करने के लिए क्या करेंगे, इसको सही कर लेते हैं। ये हो जाएगा समीकरण एक और ये हो जाएगा आपका समीकरण दो, ठीक है, समीकरण दो। अब लिखिए समीकरण एक से, तो समीकरण एक से तीन एक्स बराबर चार प्लस पाँच वाई, तो x बराबर चार प्लस पाँच वाई बटे तीन समीकरण बन गया आपका तीन। देखिए एक पद को स्वतंत्र करना होता है, जब तक एक पद स्वतंत्र नहीं होगा आपका तब तक आप आगे क्रिया नहीं कर सकते हैं। अब क्या करना है बताओ भैया, y का जो x का मान है वो कहाँ रखा जाएगा? X का मान समीकरण, समीकरण दो में रखने पर, दो में रखने पर, दो में रखने पर। अब समीकरण दो है का, ये है आपका नौ एक्स माइनस दो वाई बराबर सात, ठीक है। अब देखिए जहां पर x लिखा है वहां पर हमें लिखना होगा चार प्लस पाँच वाई और बटे तीन, फिर उसके बाद में ये माइनस दो वाई और बराबर सात, ठीक है, बराबर सात। अब गुणा कर दीजिए, नौ चौक छत्तीस और नौ पचे पैंतालीस वाई और बटे तीन माइनस दो और बराबर सात, तो छत्तीस प्लस पैंतालीस वाई माइनस तीन दूनी छः वाई और तीन सत्ते इक्कीस, पैंतालीस से छः गए कितना बचा उनतालीस वाई और इक्कीस ये उधर जाएगा तो काहे का हो जाएगा माइनस का। अब उनतालीस वाई काहे की माइनस प्लस की है और ये काहे का भैया होगा माइनस का। अब बताओ यहाँ पर कितना बचेगा, यहाँ पर छः से एक गया कितना बचा पाँच और तीन से दो गए कितना बचा एक, तो y बराबर ये काहे का है माइनस का, तो y बराबर पंद्रह बटे उनतालीस काहे के माइनस के, तो तीन से काटिए तीन पच्चे पंद्रह, तीन करना तीन और तीन तिया नौ, तो y बराबर माइनस पाँच बटे तेरह। अब y का मान, y का मान समीकरण, y का मान समीकरण तीन में रखने पर, तीन में रखने पर, अब समीकरण तीन है क्या आपका, ठीक है, x बराबर चार प्लस पाँच वाई और बटे तीन, तो x बराबर चार प्लस पाँच गुणे माइनस पाँच बटे तेरह और इसका बटा हो गया आपका तीन। क्या हो गया इसका बटा तीन। तो x बराबर x बराबर चार पचम पच्चीस और बटे तेरह, इसका बटा कितना होगा तेरह। अब x बराबर तेरह चक्कू बावन, तेरह चक्कू बावन माइनस पच्चीस और बटे तेरह, इसका बटा तीन। अब बताओ भैया, बारह से पाँच गए कितना बचा सात, यहाँ पर कितना बचा चार, चार से दो गए कितना बचा दो और बटे तेरह और इसका बटा तीन। अब देखिए सत्ताईस, सत्ताईस बटे तेरह और गुणे एक बटे तीन, तीन नवा सत्ताईस, तो x बराबर नौ बटे तेरह और y बराबर माइनस पाँच बटे तेरह। यही आपका आंसर है, आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। देखिए प्रश्न नंबर चार, जो प्रश्न नंबर एक का विकल्प नंबर जो चार आपका चौथा है। देखिए प्रश्न नंबर चार विलोपन विधि, ठीक है। देखिए इसको सही करते हैं, तीन एक्स प्लस दो दूनी चार और दो तिया छः बराबर माइनस वन, तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर माइनस छः, समीकरण एक हो गया आपका। इसको देखते भैया हैं तीन एक्स माइनस वाई और तीन तिया नौ, समीकरण हो गया आपका दो। अब देखिए ये समीकरण दो हो गया, तो भैया दूसरा लिखते हैं नौ समीकरण दो। देखिए यहाँ पर हमें एक पद बराबर मिला, हमें x का जो पद है वो बाबू बराबर मिला, तो क्या करेंगे, एक ही रंग है तो घटा के और दो रंग होते तो जोड़ के, तो समीकरण एक व दो को घटाने पर समीकरण एक से दो को घटाने पर तो भैया माइनस प्लस और माइनस तो ये कैंसिल हो गए। यहाँ पर कितना हुआ पाँच वाई और यहाँ पर नौ छः पंद्रह, काहे के माइनस के, तो y बराबर पंद्रह बटे पाँच, पाँच तिया पंद्रह, तो y बराबर माइनस तीन, y बराबर माइनस तीन। तो y का मान, y का मान समीकरण दो में रखने पर, ये सब लिखना होगा आपको, टेंथ की परीक्षा लिखित होती है बाबू, लिखना होगा सब। तो तीन एक्स माइनस वाई बराबर नौ, तीन एक्स माइनस ये लगा है माइनस। अब देखिए ये आपका हो गया माइनस तीन और बराबर नौ, तो तीन एक्स माइनस माइनस क्या होगा प्लस, ठीक है, क्या होगा प्लस बराबर नौ, तीन एक्स पक्षांतर करोगे ना, यहाँ पर लिखिए पक्षांतर करने पर, ये सब लिखना होता है, ठीक है। अब उधर जाएगा तो काहे का होगा, माइनस का, तो तीन एक्स बराबर कितना बचा छः, तो एक्स बराबर छः बटा तीन, तीन दूनी छः, तो एक्स का मान आया दो और वाई का मान आया माइनस तीन, यही आपका आंसर है। अब देखिए प्रतिस्थापन विधि, चलो भैया इसको सही करते हैं। तीन एक्स दो दूनी चार वाई बटे तीन दूनी छः माइनस वन, तो तीन एक्स प्लस चार वाई बराबर माइनस छः समीकरण एक। फिर देखिए इसको करते हैं तीन एक्स माइनस वाई और तीन तिया नौ समीकरण दो। अब यहाँ पर समीकरण एक से, समीकरण एक से तो भैया चार वाई बराबर माइनस छः और माइनस तीन एक्स, तो वाई बराबर माइनस छः माइनस तीन एक्स और बटे चार। अब समीकरण हो गया आपका ये तीन, वाई का मान, वाई का मान समीकरण, समीकरण दो में रखने पर, समीकरण दो में रखने पर, तो समीकरण दो है का आपका भैया ये वाला, देखिए जहां पर तीन लिखा है उसको हम तीन लिखेंगे, जहां पर तीन एक्स और ये माइनस, ठीक है, जहां पर y लिखी बाबू है वहां पर ये मान रखेंगे माइनस छः और माइनस तीन एक्स और बटे चार और ब्रैकेट बंद कर देंगे, ठीक है, ब्रैकेट बंद कर देंगे और माइनस बराबर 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 नौ, बराबर नौ। अब देखिए तीन एक्स इधर इसको करते हैं तो काहे का होगा, प्लस का होगा छः, फिर प्लस के कितने हो जाएंगे तीन, चिन्ह की अंदर गुणा करेंगे ना, और बटे में चार बराबर नौ, बारह और प्लस छः प्लस तीन एक्स और नौ चौक छत्तीस, नौ चौक छत्तीस। अब देखिए बारह और तीन पंद्रह एक्स हो गया और छत्तीस उधर ले जाएंगे इसको माइनस का हो जाएगा छः, तो पंद्रह एक्स बराबर छत्तीस, पंद्रह एक्स बराबर तीस होगा, पंद्रह एक्स बराबर तीस, तो एक्स बराबर तीस बटे पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, पंद्रह दूनी तीस, तो भैया पंद्रह दूनी तीस, तो x बराबर कितना आया दो, x बराबर दो। अब देखिए x का जो मान है, x का मान समीकरण, समीकरण तीन में रखने पर, समीकरण तीन है क्या आपका, देखिए समीकरण तीन ये आपका है, y बराबर माइनस छः माइनस तीन एक्स और बटे चार, तो y बराबर माइनस छः, y बराबर माइनस छः और माइनस तीन गुणे दो और बटे चार, तो y बराबर माइनस छः तीन दूनी छः और बटे चार बटे चार, तो y बराबर छः छः बारह काहे के माइनस के बटे चार, चार तिया बारह, तो y बराबर माइनस तीन, x बराबर दो, यही आपका आंसर है। तो दोस्तों ये जो आपका प्रश्न नंबर एक था, इनके जो चार दिए थे प्रश्न एक दो तीन चार करके, ये हमने लगाने का प्रयास किया। अगला प्रश्न जो आएगा दो, नंबर दो होगा। देखिए जो नंबर दो में प्रश्न है एक दो तीन चार पाँच, ये अगले वीडियो में मिलेंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए और अंत में कमेंट में ज़रूर बताइए कौन सी कमियां रही हमारे में पढ़ाने में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।